2019 Mr. Olympia आज दोस्तों इसकी pre-judging खतम हो गई और हम लोग बात करते हैं कि क्या सब रहा है इसके अंदर किस तरह का शो था एक्साइटिंग हुआ, मज़ेदार हुआ या फिर अपने लो पर था यही वीडियो का आज का आपके है दोस्तों कैसे आप सब मेरे नाम है विरल आप देख रहे हैं All About Olympia YouTube चैनल आगे बढ़ते हैं और pre-judging हम लोग discuss करते हैं तो इसके अंदर देखो हमें मालुम था कौन-कौन से bodybuilders टॉप पे रहने वाले हैं और कुछ वैसा ही हुआ अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पर first call out की तो first call out में आये थे Hardy Shupan, definitely उनको आना था Rolly Winklar, William Bonak, Dexter Jackson Steve Kuklo और Brendan Curry, तो यह थे bodybuilders first call out में लेकिन मैं बोलूँगा इस बार का जो level रहा है Mr. Olympia का वो लगबग 20-25 साल के अपने low पर रहा है मैं यह नहीं कह सकता के all time low पर है लेकिन हाँ जैसे हम पिछले 20 सालों से 10 सालों से देख रहे हैं Olympia Champions बनते हुए वो level अभी नहीं था अभी ऐसा था यह मुझे ऐसा लग रहा था देखकर के Arnold Classic जो इस साल का हुआ था वो ज्यादा ऊचे लेवल का था उसका एक लेवल बहुत अच्छा था उसमें bodybuilders ज्यादा condition, ज्यादा peel थे और वो एक ज्यादा worthy competition था इस बार के Mr. Olympia से तो actually मैं इस बार का Olympia जो है Arnold Classic से भी नीचे चला गया इसमें कई सारे ऐसे bodybuilders जिंसे के मुमीद कर रहे थे कि काफी अच्छी शेप लेकर के आएंगे लेकिन सभी बता हूँ ज्यादा तर bodybuilders इसके अंदर अपनी best shape में नहीं आए थे कुछ तो off ही आ गए रोली इंकलार के अगर बात करता हूँ समय मैं रोली एक्दम आफ आये थे और एप्स वग्यारा भी उनके कुछ दिखाई देनी रहे थे कुछ ज्यादा मिट सेक्शन को भी कंट्रोल करना खेर वो चीज़े अलगे लेकिन में तो कंडीशनिंग हिट करने वाली बात होती है हाला कि रोली का फेस जो एक्दम सक्डाउन अजर आ रहा था उसके अंदर प्रेस कॉंफरेंट्स के अंदर लेकिन इसमें रोली की कंडीशनिंग मैं बोलूगा इस बार कि आनुल क्लासिक में ज्यादा अच्छी थी तो रोली विंकलार इस तरह से ब्रेंटन करी लगा था एक बात बोल रहें थे उनका वेट इतनी तेजी से नीचे नहीं आरहा था था हलाकि वो कार्डियो भी जादा कर ले थे काप्स भी खारे थे हर तरह से लेकिन वेट नितिस इंका डॉप नियुँ रहा था क्योंकि वो मसल मैच्यूरिटी जादा हीट कर दे लेकिन मुझे ल तो ब्रेंटन की फिजीक भी एकदम डाउन लगी मुझे और बाकी ग्लूट्स और हैम्स्रिंग्स वग्यारा तो वैसे कि वैसी थे वह यह कि कि रोली विंकलार हिट करते हैं तो वह एक इंप्रेसिव चीज लगी मुझे और अगर मैं करता हूं इसमें हाड़ी शुपान की हाड़ी शुपान एक ऐसे बॉड़ी बिल्डर माने जाते जो कि अकसर कंडीशनिंग हिट करते ही करते हैं और ठीक ऐसा उन्होंने इस वाले कॉ बेस्ट पर नहीं थे बेस्ट उनकी वही फिजीक थी जो कि उन्होंने अभी वैंकूवर प्रो में दिखाई थी वह फिजीक उनकी उस जैसी फिजीक इसमें नहीं थी मिस्टर ऑलम्पिया में हाड़ी बहुत अच्छे थे ऐसा नहीं था कि ओफ लग रहे थे हाड़ी के रहे तॉप 4 बाड़ी बिवी बीडर से उसमें इनकी बाड़ी उतनी हाड नहीं लग रहे थी चेस्ट में उतने फाइवर्स नहीं आ रहे थे जो आम तोर पे आते हैं इसमें अगर मैं लास्ट कॉल आउट के बात करूं जिसमें कि चारों बॉडी विल्डर से तो इसमें थे रोली विंकलर और ब्रेंडन करी हाडी शुपन विल्यम बुनेक इन चारों का नाम टॉप फोर में आचुका है मतलब डेक्स्टर टॉप फोर से बाहर हो गए अभी तो अब बात करत सब्सक्राइब अच्छी चीज़ है कि वह भी कंडिशनिंग करते ही करते हैं लेकिन हलका सा मैं कबोलूंगा के वाटरी वह लग रहे थे सभी बोलू तो काफी है तक चांसे मुझे विल्यम बुनेक के लग रहे हैं कि कल वो जीच सकते हैं विल्यम और हाडी में से चांसे व कोई नहीं था, लेकिन बात मैं करता है और रहे हैं कि यह जरी अज्फेन काफीजी बीस साल ना थे लेकिन गोटे ने देखा तो रहे और वो से नदर भी नहीं दिख रहा थे और वह वह जाए च अपन तर डहन रे शेचर्ण उनकर अज और से लिग नहीं दिख यह जाँ द सेपलेशन जो कंडीशनिंग उनकी टेमप प्रों के अंदर थी तो अगें डेक्स्टर भी अपने पीखिट नहीं कर पाए और चेस्ट साइट चेस्ट पोज उनका उसमें काफी फ्लैट नजर आ रहे थे वह तो डेक्स्टर मैं कहुंगा कि उस तरीके से नहीं आपाई सेड्रिक को देखकर क्या असा लगता है अगर कल के कॉंटेस्ट में वह एकदम ड्राय आ जाती है तो बहुत बॉड़ी बिल्डर का काम खराब कर सकते हैं सेड्रिक को इन्होंने फस्ट कॉल आउट के नहीं डाला और उसकी वजा मुझे भी नहीं समझ में आई कि ऐसा क्यो हलका सा वही है कि वाटर वगयारा नजार आ था उनकी फिजीक में अगर ड्राय आते हैं कल वो तो सेड्रिक बहुत इंप्रेसिव लगे और मुझे परसनले उनकी फिजीक वन ऑफ बेस्ट इस कॉंपरीशन में लगी जो कि उन्होंने इंप्रूब्मेंट वाइज अपनी द सब लोगों को बाकी वही है लुक सेंडो उसी तरह से थिक स्किन लेकर के अपनी जिस तरह से वह आम तौर पर हमें दूसरे कॉंपिटीशन में दिखाई देते हैं और कंडीशनिंग वगयारा तो नहीं हिट कर पा रहा था इनमें से कुई जाधार बॉड़ी बिल्डर की थ आप पैट्रिक मोरे की फिजीक देखें काफी ज्यादा हत्ता के क्लासिक फिजीक इनकी नजर आती है और इनके पोस तो पोस अगर मैं देखूं तो बहुत इंप्लेसिव नजर आ रहे हैं क्यों पोस भीट कर लेते हैं और साइज भी इंके अंदर अच्छा ऐसा निया कि ब अप्लेशन पूरी बॉड़ी में बहुत अच्छा है चेस्ट की जो मसल्स की जो शेप है बहुत अच्छी एप्स जो है बहुत बढ़िया नजर आ रहे वेस्ट एक दम स्मॉल है हर चीज इतनी इंप्लेसिव लग रही थी कंडीशनिंग वाइस भी बहुत अच्छी फिजीक नहीं देखते आज के टाइम में वैक्यूम हिट करते वे नहीं देखते इतनी असानी से किसी को पर इनके अंदर दोनों ही चीज़े नजर आई तो आने वाले टाइम में काफी कुछ कर सकते हैं इंप्रेसिव बॉड़ी बिल्डर लगे मुझे तो बाकी यही है या पहले वाले कॉम्पिटिशन में देखा है उतने इंप्रेसिव तो नजर नहीं आ रहे थे हाडी का मेरा एमानने हाडी को लेकर के कि अगर वो कल जादा हाड आते हैं एकदम ड्राय तो आज भी आए थे लेकिन हाडनेस कहीं ना गई उनकी मिस हो रही थी पोस के एंड में ज सब्सक्रासिक में जाद अच्छे थे ओलंपिया में इस साल तो नहीं उतने इंप्रेसिव नजर आ रहे बाकि फिर भी टॉप फोर में ये सारे बॉड़ी बिल्डर सा चुके चारो ब्रेंडन विलियम रोली और हाडी ये टॉप फोर में है डेक्स्टर इस वक्तॉप फोर क कंडीशनिंग सेप्रेशन दिखाई दे रहा था और दिख रहा था कहां डिजर्फ करते हैं अगर जीता है तो उससे पहले हमने बॉड़ी बिल्डर को देखा है कि हाँ विनर अलग से दिखाई दे रहा है इस बार अभी तक भी कन्फूजन है कि इन में से इन चारों में से क अगरे के बारे में और अक्सर होता है जिस बॉड़ी बिल्डर की ज्यादा है बनी रहती है वो फिर अंडर परफॉर्म करता ही है मुश्किल होता है उसके लिए कि वह एकदम उस हाइप को मेंटेन करके रखे उस चीज को और हां कल गिववे है डाइनमी नूट्रिशन के ब मिलते हैं अगली बार एक नई वीडियो में एक नई टॉपिक के साथ में तब तक के लिए स्टे ट्यून गुडबाई शुक्रिया